यूपि सरकार में मंत्री उपेंद्र तिवारी ने पैट्रोल पर दिये गया अपने बयान के शोश्र मीडिया पर वाइरल होड़े पर कहा कि उनके बयान को तोल मरोल का पेश किया जा रहा है जबकि उन्होंने पांच फीसद लोगों के पैट्रोल से चलने वाले चार पहिया वाहनों के बारे में कहा था डीजल से चलने वाले वाहनों के बारे में नहीं कहा उपेंद्र तिवारी ने इस प्ष्ट किया कि विपक्ष के पास मुद्दा नहीं है वो मुद्दा वहीन है योगी सरकार में शेहरों में 24 घंटे बिजली दी जा रही है ग्राविन क्षेत्र लोग हैं जो फॉर विलर गाड़ियों से चलते हैं जिनको पैट्रोल की उपयोकता है आज समाज के अंदर 95% लोग हैं जिनको पेट्रोल क्या हो सकता नहीं है और मुफ्त में आज 100 करोड से उपर लोगों को मुफ्त में वैक्सिन सरकार ने दिया आज करोना में फ्री में इलाज दिया घर घर में दवाईया बाटी जा रही है मुफ्त में दवाई, मुफ्त में पढ़ाई, मुफ्त में सिचाई और मुफ्त में कढ़ाई ये सारा सरकार मुफ्त में सरकार ने लिया है और इस हिसाब से अगर अन्य राजियों की तूल ना करेंगे तो अभी उत्तर प्रदेश में और देश में बहुत कम मुले बढ़ा है कहीं नहीं बढ़ा है अगर प्रतिवेक्ति आमधनी क्या इसे तूल ना करेंगे तो अभी पेट्रोल डीजल के दाम बहुत कम है